सेल्फ मनेजमेंट हम लगबग क्लास नाइन से पढ़ते आ रहे हैं और इसे में हम लोगों ने देखा है कि सेल्फ मनेजमेंट का मतलब होता है आपनों प्रबंदन यह जो मैं पढ़ा रहा हूँ यह यूटूब पे भी अवलेवल हो जाएगा ठीक यही चीज अगर तुम्हें यहां पर समझना है तो उसको वहां पर जाके देख सकते हो और जो समझ में नहीं आ रहा है उसको वाटसर ग्रूप में मुझसे बात में पूछ सकते हो अलग से समय मिलेगा स्कूल में जाके क्लास लगाने के लिए और अगर वो चाहेंगे कि सब चीजे वो समझ लें तो बाद मैं उन्हें दिक्कत का सामना करेंगा तो देखो हम लोगों ने 9th क्लास में पढ़ा था SWOT Analysis SWOT का मतलब क्या होता है SWOT ठीक है तो SWOT Analysis का क्या फाइदा होता है कितने समय के लिए हो किया जाता है इसको क्यों करते हैं आप जो हम website शिक्षा का course कर रहे हैं इसको करने के बाद SWOT Analysis से हमें क्या फाइदा होगा SWOT Analysis पढ़के अभी क्या फाइदा होगा इसके बादे हम लोग जानेंगे SWOT Analysis का मतलब होता है SWOT शायद याद भी हो तुमें वो S का मतलब होता है Strength W का मतलब होता है Weakness Strength मतलब क्या होता है हमारी मजबूती है हमार सामर्द ठीक है जिस चीज़ में हम पके हैं उसे हम Strength कहेंगे weakness मतलब कि हमारी कमजोरी O मतलब opportunity opportunity मतलब मौके और T मतलब T से क्या होता है threat होता है तो अगर मैं तुम्हें दिखा हूँ यहाँ पे तो sort जो होता है यह एक business में इस्तमाल होने वाला up-caran है up-caran मतलब कि एक tool है यह और sort analysis में क्या किये जाता है उसको हम यहाँ पे थोड़ा ध्यान से देखने की कोशिश करेंगे तो यह एक अंतराल के लिए कि निश्चित समय अवधी के लिए इसको हम इस्तमाल में लाते हैं तो निश्चित समय अवधी क्या हो सकती है वो तीन मैना भी हो सकती है वो साल भी हो सकती है पांस साल भी हो सकती है, चीक है, तो, अगर हम यहाँ पर देखें इसे, तो, स्वार्ट एनलिसिस में, हमें क्या-क्या करना है, यह देखते हैं, स्वार्ट का मतलब होता है, स्ट्रेंथ, वीकनेस, ऑपरचिनिटी, एंड थ्रेट, स्ट्रेंथ में हम देखेंगे, सबसे पहले हम किस चीज में मजबूत हैं, ऐसे हमारे लिए क्या फायदेमन चीजें हैं, जिसके हिसाब से हम आगे बढ़ने के बारे में सोच सकते हैं, ठीक अपरचिनिटीज क्या हैं? अपरचिनिटीज हमें पस यह हैं कि हम अपनी पढ़ाई में जाता-ज्यादा ध्यान लगा सकते हैं, जब तक कि COVID-19 का लॉकडाउन का पिरेट चल रहा है, अपने घर के सुरक्षित वातावरेंड में हम अपने ध्यान को जाता-ज्यादा अपन पढ़ाई को कर सकते हैं, पढ़ाई करने की जो हमारी शेली है, उसमें हम गुणवत्त ला सकते हैं, जो हमारा पढ़ने का जो हमारा काम है, उसमें हम गुणवत्त ला सकते हैं, या बहतर तरीके से पढ़ सकते हैं, अब इसमें देखेंगे कि थ्रेट क्या हो जाएगा हमार थ्रेट यह हो जाएगा कि अब हम पढ़ना ही छोड़ दें, जैसे कि बहुत सारे बच्चों ने कर लिया है, इस COVID-19 के लोगडाउन के पिरिड में बहुत सारे बच्चों ने पढ़ना ही छोड़ दिया है, ठीक है, तो यह SWOT analysis है, अब जब भी हम अपना optical fiber technician का course पूरा करके न या ITS का हो, यह course पूरा करके जब भी हम अपने नौकरी में जाएंगे, और अपना चोटा सा business चालू करेंगे, या हम खुद उद्यमी बनके, entrepreneur बनके, अपना कुछ business चालू करेंगे, तो हमें इन बातों को मद्दे नज़र रखते हुई हर कतम उठाना पूरेगा, क्या strength है क्या weakness है, क्या opportunity है और क्या threat है, तो यह दिये के निशित समय के लिए ही होता है, और उस समय के बाद, उस निशित अबदी के बाद, मालो, अभी हमारे पास क्या है, दस महीने बचे है पीपर के लिए, दस महीने के बाद, फिर हम करेंगे, या हमारे mid term के लिए, मालो, चार ही महिने बचे है तर्स-चार महिने के बाद हम लोग क्या करेंगे? अपने आपको फिर से स्वार्ट एनलिसिस में उतारेंगे फिर से हम स्वार्ट एनलिसिस करेंगे ठीक है? और जो छे मेने पहले के हमारी स्ट्रेंथ, वीक्नेस, ऑपॉररज़िनिटी और थ्रेट यानि कि हमारी शम्ता है हमारी शff Finanz, हमारी कमजोरी, हमारे मौके और हमारी जो थ्रेट है जो खत्त्रा है उसको हम Compare करेंगे मान लो च्छे मेने पहले मैंने स्वाट analysis किया था आज मैं पर से Wallacemark किया है और ये short analysis करने के बाद अब जब मैं 6 मेने पहले के और आज के short analysis को compare करूँगा तो मैं देख पाँगा कि मैं पिछे 6 मेने से आज की मौजूदा स्थिती में कितना आगे बढ़के आगे आगे आ चुको अगर तो मेरे पास strength बढ़ी है 6 मेने पहले में पास कम strength थी, आज में पास ज़्यादा strength है मैं समझूँगा कि हाँ, मैंने कुछ तरक्य की है 6 मेने पहले में पास कम weakness थी, आज ज़्यादा weakness होगी है तो मैं फिर क्या समझूंगा कि नई, पहले मैं कम-कम जोर था, मैं ज़्यादा कम जोर हो गया हूँ, मैंने तरक्की कम की है, ठीक है, छे मिने पहले मेरे पास कम opportunity थी, छे मिने बाद आज में पास ज़्यादा opportunity है, ठीक है, तो मैं क्या बोलूँगा, कि हाँ मैंने कुछ तरक् थे हैंना मुझे खत्र जो थे वो जादा थे और छे मिने बाद आज मेरे पास खत्रे जो है वो कम है मैंने इतनी मेहनद किये कि मेरे खत्रे कम हो गए हैं मैं बोलूंगा कि मैं महत करके आगे आगया हूं तो short analysis इस प्रकार कार्य करता है दोबार एक पर मैं बता देता हूँ short का मतलब होता है strength, weakness, opportunities और threat strength का मतलब हमारी मजबूती हम किस किस शेत्र में अच्छा कर रहे हैं अच्छा हमारा प्रदर्शन है यह हम अच्छा कर सकते हैं weakness जो यह वह area होता है यह वह हमारे जीवन का यह हमारे business का शेत्र होता है जहां पर हमें अपने आपको बहतर करने की आविशकता होती है opportunities यह लगबग वो लक्षे होते हैं जिने के हम प्राप्ट करना चाहते हैं हमारे लिए जो मौके जो अफसर खोले होते हैं मुने opportunities कहते ही और D से होता है threat, threat मतलब की हमारी मुश्किल है, हमारे लिए क्या खत्रा है, ठीक है, तो इस बात को ध्यान में रखते हुए हम आगे की planning भी करते हैं, ठीक है, अब मालो मैं आगे की planning करना चाहता हूँ, मुझे अ thought analysis किया नहीं है, तो क्या मैं आगे की planning में successful हो जाऊँगा, अगर मैं thought analysis करके आप में जागता नहीं फिलाई है, तो मैं कितनी ही अच्छी planning कर लूँ, अपनी विशेष्टाओं, अपनी कमजोरियों, अपने मौकों, अपने अफसरों को अगर मैं मद्य नजर रखके planning नहीं करता हूँ, इन चीज़ों को ध्यान में लेकर के planning नहीं करता हूँ, तो मेरे plan मुझे लक्ष तक नहीं पहुंचाएगा, लेकिन जब मैं अपनी मजबूतियों, खामियों को, अपनी कमजोरियों को, अपने मौकों को ध्यान में लेकर के planning करता हूँ, तो मेरे अपने लक्ष प्राप्त करने की जो राइकता है जिस probability के साथ मैं अपने लक्ष को प्राप्त कर सकता हूँ है जो मेरे प्राप्त करने के जो प्रतिशत है वो बढ़ जाएगा चीक है तो यह हो गया sort analysis अब आप लोगों का कारे क्या है आज का कि आप लोगों ने अपने मौझूदा स्थिति का sort analysis करना है आज की तारीक आपने कारगज पर सबसे उपर आज की तारीक को लिखना है उसके बाद आपने अपनी strength को लिखना है अपनी weakness को लिखना है ठीक है एस लिख देंगे strength और strength लिख देनी आपने आज की जो आपको लगती कि अच्छा में पास यह strength है जब आपके strength पूरी हो जाएंगी आपने लिखना है W बड़ा सा weakness अपने जीवन की आज की मौझूद weaknesses को आपने उसमें लिख देना है अगले प्रने पर जाना है अपने उसी प्रने को पलेटना है वो उसे opportunities लिखना है अपने जीवन में आपको जो लक्षे हैं जो आप आप पाना चाहते हैं जो आपके पास मौका है अबसर है उसको अपने लिखते हैं 6 मीने में 6 मीने में आप कहा होना चाहते हैं आप उसको लिख दीजिए जब यह खतम हो जाएका तो T से threat लिख दीजिए threat लिखने के बाद जो आपको लगता है कि आपको रुकावट कहले ज़ेंगे उसको अप लिख दीई ठीक है इसको धेहन से देखिए सवर्टे अने अपने किया है धेहन से देखने के बाद अपने प्लाइनिक की ओर आप चली है आ है चे मीने बाद मुझे एक प्राप्त करना है ऐसे से मुझे करना है, यह मेरा स्वार्ट अनलिसिस है, यह मेरी खामिया है, मजबूतिया है, यहाँ जा सकता हूँ, यह मेरी रोड़े हैं रास्ते के, इनको पार करके मुझे किस प्रगार आगे बढ़ना है, ठीक है जी?